Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आइए देख लेते हैं आज के दिन के लिए आपके स्पिरिट गाइड आपको क्या मैसेज दे रही हैं, लाइफ के किस एरिया में वो आपको गाइड करना चाहते हैं और क्या बताना चाहते हैं और किस तरह की एनर्जीज हैं आज की। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा यदि आपको पसंद आता है तो। आप मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब तो कर ही लीजिए। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है लिंक, आप उसको कर सकते हैं। आपसे आपकी ईमेल पर कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं आप मुझे रीडिंग के लिए। इंस्टाग्राम का लिंक भी दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर अभी तक आपने नहीं देखी है अपनी वीकली प्रेडिक्शंस और ईयरली प्रेडिक्शंस तो जरूर देख लीजिएगा, चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं। तो आइए देख लेते हैं आपकी स्पिरिट गाइड आपको क्या बताना चाहते हैं और किस तरह की एनर्जीज हैं आपकी। तो देखिए, जब ये कार्ड मैं शफल कर रही थी ना, जब मैं प्रेयर कर रही थी इस स्पिरिट गाइड से मैसेज लेने के लिए, तो उस वक्त ना मुझे सबसे पहले जो जो सबसे पहला थॉट आया था या विचार कह लीजिए आपके स्पिरिट गाइड ने दिया था कि ना हार्ट ब्रेक की सिचुएशन वो मुझे बता रहे हैं कि दिल में दुख है। अब ये तो किसी भी प्रकार का हो सकता है, हो सकता है कि आपके मनी मैटर में हो, हो सकता है आपकी लाइफ के किसी भी एरिया को लेकर हो सकता है, लेकिन एक दुख है, एक धोखा है, एक तकलीफ है, ठीक है। तो जो लोग इस रीडिंग से जुड़े हैं उन्हें पता है कि चैनल मैसेजेस भी आते हैं, तो कोशिश कीजिएगा कि आप थोड़ा सा कॉपरेट करें क्योंकि वीडियो में थोड़ा सा पॉज भी होता है, मैसेज चैनल करने में टाइम लगता है जैसे कि आप लोग जानते हैं। तो किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है पहला, तो कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं आपकी कि बहुत ना जिस तरह से कहा जाए कि बहुत ज़्यादा ना दिमाग में चीज़ों को लेकर ना आप करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ों को आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, लेकिन उनको करने के लिए ना या तो आपको मौका नहीं मिल रहा या फिर ना आप उस तरह से चीज़ें कर नहीं पा रहे या आपको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। कुछ चीज़ें आपके साथ में इस तरह से हो रही हैं कि आपको लाइफ में आगे बढ़ने के लिए या अपनी चीज़ों को ठीक करने के लिए या तो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, मौका नहीं मिल रहा है, या आपको कुछ लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आपकी हेल्प नहीं कर रहे हैं। आप जिन चीज़ों को अपनी लाइफ में बदलना चाहते हैं, यहाँ एक्चुअली कार्ड तो किसी और तरह का है, लेकिन मैसेज जो आ रहा है, जैसे कि सबको पता ही है कि चैनल मैसेज मैं लेती हूँ तो कार्ड से डिफरेंट हो सकते हैं। अगर आपको कार्ड के मतलब पता है तो हो सकता है ये मैसेज आपके साथ रेजोनेट ना करे, तो चैनल मैसेज जरूर सुनिएगा। और कार्ड के जो मैसेज हैं वो तो मैं बताऊँगी ही, लेकिन चैनल मैसेज भी मैं यहाँ लेती ही हूँ स्पिरिट गाइड से। तो कुछ चीज़ों को चेंज करना चाहते हैं, कुछ चीज़ों को बदलना चाहते हैं और एक ना बड़ा परिवर्तन लाना चाहते हैं अपनी लाइफ में आप। तो कहीं ना कहीं इसमें ना आपको कुछ लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग आपको गाइड नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग आपकी हेल्प नहीं कर रहे हैं, या कुछ लोग आपको करने दे भी नहीं रहे हैं। यानी कि कुछ ना कुछ अड़चने ऐसी आ गई हैं आपकी लाइफ में जो आप चीज़ों को चाह कर भी नहीं बदल पा रहे हैं।
और ना उलझन में है, एक वर्ड आ रहा है उलझन में है, आप उलझन में हैं। हो सकता है आप में से कुछ लोग चेंज करना चाहते हो, हो सकता है आप में से कुछ लोग उन्हीं सिचुएशंस को रहकर उन सिचुएशंस को बदलना चाहते हो या उन लोगों को बदलना चाहते हो, कुछ इस तरह का भी हो सकता है यहाँ पे। और आपके स्पिरिट गाइड ना यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ना मन आपका अच्छा नहीं है, मन आपका बहुत ख़राब है अंदर से, लेकिन आपको बार बार हील किया जा रहा है, आपको बार बार प्रोटेक्ट किया जा रहा है, आपको बार बार गाइड किया जा रहा है, आपकी इंट्यूशंस को स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है। तो यहाँ पे ना आप कुछ चीज़ों को लेकर एक्शंस तो ले रहे हैं, लेकिन आप चीज़ों को लेकर सोच नहीं रहे हैं, यानी कि आप ना दिमाग में विचार नहीं विचार नहीं बना रहे हैं, आप एक्शंस ले रहे हैं और अपने इंट्यूशंस पे भी आपने शायद या तो बहुत ज़्यादा फोकस कर लिया है, है ना, या फिर आपको ये लगता है कि मतलब एक ना लड़ाई लड़ रहे हैं आप जैसे किसी के साथ में, यहाँ पे एक जंग जीतते हुए, मतलब जंग लड़ते हुए आप मुझे नज़र आ रहे हैं कि जंग जीतने की आपके अंदर बड़ी ख्वाहिश है। आप चाहते हैं कि जो भी इंसान आपके ऑपोजिट में है आप उससे वो चीज़ ना जीत लें, उससे वो चीज़ छीन लें, छीन लें इन द सेंस यानी कि वो है आपकी ही, लेकिन आपको वो वापस चाहिए, चाहे वो आपकी फ्रीडम हो, चाहे वो आपका पैसा हो, आपकी पहचान हो, आपकी आपकी आपका कोई रिश्ता हो, या कोई भी लाइफ में आपकी ऐसी चीज़ है जो आपको वापस चाहिए जो कि आपकी थी। अब एक्चुअली वही बात है कि कार्ड अलग हैं और मैसेजेस अलग हैं, तो फिर आप ज़रूर देखिएगा आपके साथ कितना रेजोनेट करता है, और जो चीज़ें रेजोनेट करें ले लीजिएगा, जो चीज़ें रेजोनेट ना करें उनको जाने दीजिएगा। जैसे ना आप में से कुछ लोग इस तरह से हैं कि उलझे बड़े हैं अपने आप में, है ना, अपने आप का अपना दिल नहीं खोल पा रहे, अपनी बातें कह नहीं पा रहे, दिमाग में ना एक आपके ना लगातार विचार चल रहे हैं, हालांकि आपने बहुत कंट्रोल करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो ना रुकते नहीं हैं, वो ना आते रहते हैं, वो आते रहते हैं, वो आते रहते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप देखिए सोच रहे हैं इस वक्त, या जो भी आप चीज़ें करना चाहते हैं उनमें आपने ना कोई प्लानिंग नहीं कर रखी है। जो भी चीज़ों में आप चाहते हैं, अगर आप एक बैलेंस बनाना चाहते हैं या एक बैलेंस अप्रोच करना चाहते हैं, तो आपकी लाइफ में आपके स्पिरिट गाइड ये कह रहे हैं कि आपको सोचना होगा, आपको चीज़ों को ना स्टेप बाय स्टेप करना होगा। वो यहाँ बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज दे रहे हैं कि हर कदम बढ़ाना होगा, मतलब एक एक कदम आपको बढ़ाना होगा, हर कदम सोच के रखना होगा। तो आप सोच नहीं रहे हैं, या तो आप बहुत जल्दी कोई एक्शंस ले रहे हैं, या चीज़ें ना बहुत जल्दी जल्दी आप कर रहे हैं, यानी कि आपने बस सोचा बदलना है, बस चुटकी बजाई और बदल दो, लेकिन आप उन चीज़ों की दूर तक के शायद दूरगामी परिणाम आप नहीं सोच रहे हैं कि आप दूर का नहीं सोच रहे हैं, आप बहुत शॉर्ट टर्म का यानी कि पास का सोच रहे हैं, लेकिन दूर का नहीं सोच रहे हैं कि दूर में क्या हो सकता है। हो सकता है जिन चीज़ों को आप बदलना चाह रहे हैं या आप बदलने की ख्वाहिश रखते हैं, वो चीज़ें आपके लिए अभी उतनी फ्रूटफुल ना हो, उनमें होने में समय लगे या उनमें आपके रिजल्ट आने में टाइम लगे, क्योंकि सेवन ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है। तो देखिए जब ये कार्ड आता है एक पेशेंस की बात करता है, तो आपके कार्ड ना यहाँ पे यही बता रहे हैं कि जो चीज़ें आप सोच के नहीं कर रही हैं और उनमें सिर्फ एक्शन ले रहे हैं ना, तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए देरी का कारण बन सकता है। यानी कि आपके स्पिरिट गाइड भी यही कह रहे हैं कि देख कर कदम रखो, जो भी कदम आप रख रहे हैं उनको देख के रखना चाहिए। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ना, कुछ लोगों ने हो सकता है नई चप्पल खरीदी हो या नई चप्पल खरीदने की इच्छा हो आप लोगों की, या आप कोई आपके पास स्पेशल चप्पल हो जो आपको बहुत पसंद है, या सैंडल हो सकती है, या जेंट्स हो या मेल हैं या फीमेल, ये मैटर नहीं करता। हो सकता है इस तरह की कोई चीज़ आपकी लाइफ में चल रही हो या हो इस तरह की, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसा है ये। और अगर आप मेल हैं तो ये भी हो सकता है कि आप ना स्पेसिफिकली किसी के लिए जो शूज़ हैं या चप्पलें हैं ख़रीदते हो, यानी कि आप ही ख़रीदते हो किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए, ऐसा भी मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है। तो कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है, लेकिन जो भी आपकी लाइफ में चीज़ें चल रही हैं ना, आपको अपने कदमों को देख कर रखने की ज़रूरत है, यानी कि आपको ज़रूर सोचना चाहिए और समझना चाहिए। आपके स्पिरिट गाइड आपसे लगातार ना कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं, वो मुझे बोल रहे हैं कि वो आपको ना बार बार इंट्यूशंस देते हैं, वो आपको बार बार मैसेजेस देते हैं। ये अभी दो दिन पहले भी लगातार एक ही मैसेज आ रहा था जब मैंने दिया भी था कि ना वो आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं, आपकी हीलिंग भी की जाती है, आपको मैसेजेस दिए जाते हैं, आपको इंट्यूशंस होती हैं, आपको लगता है कि आपके दिमाग में अचानक कोई विचार आया, अचानक कोई चीज़ हुई, लेकिन शायद आप अपने उन विचारों को इग्नोर कर देते हैं या उनकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। तो अगर कुछ ऐसा है तो आप अपने दिमाग में आए हुए विचारों की तरफ एक बार ज़रूर फोकस कीजिएगा कि आपके माइंड में अगर कोई थॉट आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है। चीज़ों में अपनी थोड़ी सी अथॉरिटी रखिए, यानी कि अगर आप सिर्फ अपनी सिर्फ आप ना एक्शंस ले रहे हैं और आप चीज़ों को लेकर सोच नहीं रहे हैं तो आपको ना थोड़ा सा रुक कर सोचना चाहिए, यानी कि अपने कदम उठाने से पहले आपको ज़रूर सोचना चाहिए। तो आपके लिए हो सकता है कि चीज़ों में आपको रिजल्ट देर से मिले, लेकिन आपको रिजल्ट मिलेगा। लेकिन अगर आप अंधाधुंध चले जा रहे हैं या भाग रहे हैं तो हो सकता है कि वो रिजल्ट आपको उस तरह से ना मिले जिस तरह से आप सोच रहे हैं या जिस तरह से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपको जिस टाइम पीरियड में मिलना चाहिए वो ना मिले, या जिस तरह से आप जिस तरीके से आप चाहते हैं, यानी कि आप जिस तरीके से चाहते हैं वो ना हो, वो रिजल्ट आने का तरीका कुछ दूसरा हो, यानी कि फ़ायदा तो हो पर वो उस रूप में ना हो जिस रूप में आप चाहते हैं। तो चिल्ड्रन का कार्ड आया है, ज़रूर आपकी लाइफ में हो सकता है कि जो हम चप्पलों की बात कर रहे थे तो ज़रूर हो सकता है आप बच्चों के लिए ख़रीदते हो या आपकी लाइफ में बच्चे एक इंपॉर्टेंट पार्ट रखते हों। और अगर आपका एक क्वेश्चन या आपकी जो भी सिचुएशन है अगर वो बच्चों के ऊपर रिलेटेड है या बच्चों के आसपास रिलेटेड है, तब आपको ज़रूर एक बार और सोचना चाहिए, क्योंकि अपने साथ साथ जब किसी और के जीवन की जिम्मेदारी भी आ जाती है, चाहे वो आपके खुद के बच्चे हों हैं, तो वो एक डिफरेंट सोल ही ना जो आपके लाइफ में आई है एक सोल प्लानिंग करके, यानी कि सोल प्लान करके आती है कि मुझे किस घर में बर्थ लेना है और मेरी क्या क्या अपब्रिंगिंग होगी, तो उसको भी नहीं ख़राब कीजिएगा। आपको ज़रूर सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि आप कौन से स्टेप उठा रहे हैं या आपके उठाए हुए कदमों का आपके परिवार के बच्चों पर या आपके डीएनए पर कैसा असर पड़ता है, क्योंकि जब कोई ट्रॉमेटिक सिचुएशंस होती हैं तो वो डीएनए में बैठ जाती हैं। है तो ये अदर टॉपिक, लेकिन ये समझना ज़रूरी है, चाहे कोई ट्रॉमा हो चाहे कोई पेन हो, जब वो डीएनए के अंदर बैठ जाते हैं तो वो ज़रूर ट्रांसफ़र होते हैं आपकी अदर जनरेशन में या आने वाली जनरेशन में। और अगर आप में से किसी की वाइफ प्रेग्नेंट है या आपके घर में कोई प्रेग्नेंट है तो आपको ज़रूर देखना चाहिए कि आप किन चीज़ों को जल्दबाजी में कर रहे हैं या करना चाहते हैं। और अगर ऑलरेडी कोई प्रेग्नेंट है तो आपको डॉक्टर के कंसल्ट में रहना चाहिए और डॉक्टर से ज़रूर बात करनी चाहिए और आप जो भी टेस्ट वगैरह हैं उनको करवाते रहना चाहिए, यानी कि एक प्रिकॉशन सॉरी एक प्रिकॉशन आपको ज़रूर रख के चलना चाहिए। तो आपके स्पिरिट गाइड यहाँ आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, आपको मैसेजेस दे रहे हैं, आपको बोल रहे हैं कि अपना ख्याल रखिए और जो भी कदम आप रख रहे हैं सोच समझ के रखिए, ध्यान से चलिए। तो अब ध्यान से चलिए तो मेरे मुंह से अचानक ही निकल गया है, तो अगर आप में से कोई लेडी प्रेग्नेंट हो या आपके घर में कोई लेडी प्रेग्नेंट हो, उसको ज़रूर बोलिएगा कि ध्यान से चलिए, आपके स्पिरिट गाइड यहाँ पे मैसेज दे रही हैं, ख्याल रखिए, डॉक्टर के कॉन्टैक्ट में रहिए। और अगर आपकी लाइफ में कोई भी सिचुएशन है तो एक बार ज़रूर प्लीज़ कोई भी कदम आगे बढ़ाने से पहले अपने स्पिरिट गाइड की गाइडेंस को सुनिए और सोच कर ही कीजिए, एकदम से एक्शन नहीं लीजिए, सोच समझने के बाद ही किसी काम को कीजिएगा। तो होप कि आपकी स्पिरिट गाइड की गाइडेंस आपको समझ आई हो, पसंद आई हो। समझ आई हो, पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि ये रीडिंग आपको कैसी लगी और आपसे किस तरह से रेजोनेट कर पाए। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.